हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लो ग्रेजुएट्स के लिए इंडियन रेलवे के Eastern Railway में निकली लीगल ऑफिसर्स की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर Eastern Railway में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए 90 प्लस वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, लॉ ग्रेजुएट्स के लिए रेलवे के Eastern Railway में जो वैकेंसीज निकली हुई हैं तो उसका Official Notification आप कहाँ से प्राप्त करेंगे? तो इसकी Official website पर जाना होगा W W W dot E R dot Indian railways dot G O V dot in, जो कि Official page आपकी स्क्रीन पर खुला हुआ है। इस Official page पर ही आप देखेंगे राइट हैंड साइड में नीचे साइड ग्रीन कलर में आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा engagement of railway advocates in various tribunals, courts and other bodies. तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए इसके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर Eastern Railway मतलब पूर्व जो रेलवे है उसके द्वारा जारी Official Notification है। ये नोटिफिकेशन 4 जनवरी 2023 को जारी किया गया है। यहाँ पर जो है रेलवे के लिए एडवोकेट्स की रिक्वायरमेंट है, मीन्स डिफरेंट टाइप के जो आपके ट्रिब्यूनल्स चल रहे हैं या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो गई, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स हो गई या दूसरी जो बॉडीज़ हैं उन सभी जो है लीगल बॉडीज़ में रेलवे के लिए एडवोकेट्स की वैकेंसीज निकली हुई है। तो देखिए यहाँ पर जो है इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं। सबसे पहले तो जो फॉर्म है 4 जनवरी 2023 से स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट है जो अप्लाई करने की वो है थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023। तो दोस्तों यहाँ पर जो फॉर्म है आपको ऑफलाइन फॉर्म अप्लाई करना होगा या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से या ईमेल के माध्यम से अप्लाई करना होगा। मीन्स या तो आप ईमेल के माध्यम से अप्लाई कर दीजिए या फिर बाई पोस्ट भेज दीजिए। तो देखिए उसकी भी डिटेल्स आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर जो है इससे रिलेटेड ये देखिए आपकी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं, ईमेल आईडी है E R legal cell at the rate Gmail dot com. ये मेल आईडी है जहाँ पर ऑफलाइन फॉर्म को आप फिलअप करके अपने सभी एजुकेशनल और एक्सपीरियंस के जो डॉक्यूमेंट्स उनको लगा करके मेल भेज देना लास्ट डेट से पहले पहले। या फिर इसकी जो हार्ड कॉपी है आप रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं। इनका एड्रेस है the senior law officer H Q Eastern Railway 3 Kalighat street ground floor beside G P O Kolkata, Kolkata seven zero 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 one. इस एड्रेस पर आप भेज सकते हैं। तो दोस्तों ये जो वैकेंसीज़ है वो Eastern Railway के अंतर्गत जो भी एरिया आते हैं उस एरियाज़ के लिए उसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है इसी नोटिफिकेशन के लास्ट में दिया गया जो हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। तो इसको आपको फिलअप कर लेना है। तो और चलिए दूसरी डिटेल्स को जान लेते हैं। सबसे पहले ये परमानेंट जॉब है या कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब है, तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब है। स्टार्टिंग में थ्री ईयर के लिए है, उसके बाद इसे टू ईयर के लिए और बढ़ाया जा सकता है। यहाँ पर आप अपनी लीगल प्रैक्टिस को भी कंटिन्यू रख सकते हैं। लीगल प्रैक्टिस के साथ साथ आपको रेलवे का भी वर्क करना होगा, उसके लिए रेलवे आपको अलग से पैसा देगी। तो दोस्तों यहाँ पर जो सैलरी है वो फिक्स नहीं की गई है, बेसिस आप केसेस के आधार पर एक फिक्स अमाउंट किया गया है, वो आपको मिलेगा यहाँ पर। और दोस्तों एज की बात करें तो यहाँ सिक्सटी ईयर्स से बिलो के जो भी कैंडिडेट है वो अप्लाई कर पाएंगे। अप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो कोई भी फीस नहीं है, सबके लिए फ्री है। और क्वालिफिकेशन बात कर लेते हैं तो देखिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन है। यदि आप सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में जाते हैं तो लॉ डिग्री के साथ साथ कम से कम सेवन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। रेलवे क्लेम्स, क्लेम्स ट्रिब्यूनल में जाते हैं तो आपका लॉ डिग्री के साथ साथ सेवन ईयर का एक्सपीरियंस है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के लिए लॉ डिग्री के साथ साथ फाइव ईयर का एक्सपीरियंस है। और सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के लिए लॉ डिग्री के साथ साथ कम से कम जो थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है आपके पास होना चाहिए। इस प्रकार दोस्तों अलग-अलग जोन के लिए वैकेंसीज निकल रही हैं। इससे पहले हमने southern railway के लिए जो वैकेंसीज निकली थी साउथ जोन से उसमें बताया था, अब ये Eastern Railway की निकली हुई हैं। तो यहाँ पर देखिए आप जिस जोन के अंतर्गत आते हैं उसी जोन में आपको फॉर्म अप्लाई करना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।